हाई फ्रेंज मैं हुनिवेट ता रियालिटी शो बिग बॉस का तेरवा सीजन वाकई में काफी तेड़ा है शो में इन दिनों घरवालों के बीच काफी लड़ाई जगडा देखने को मिल रहा है कभी कंटेस्टेंट अब एक दूसरे का असली चेहरा सामने लाने के लिए खुद प्लानिंग प्लोटिंग कर रहे है वहीं हाली के एपिसोड में देखा गया था कि रश्मी देशाई और सिधार्थ के बीच गंदी लड़ाई देखने को मिली थी और इस लड़ाई में सल्मान खा सीधा सीधा सिधार्थ शुकला का सपोर्ट करते नजर आये थे जिसे लेकर सोशल मीडिया पर रश्मी के फैंस नाराज़गी जाहिर करते देखे गए थे और ट्रोल करके पूच रहे हैं कि आखिर सल्मान खान और शो के मेकर्स क्यों बार बार सिधार्थ शुकला का फेवर कर रहे हैं क्यों सल्मान बाकी घरवालों पर बरसते हैं लेकिन सिधार्थ को कुछ नहीं बोलते यही नहीं पहले हफते से ही बिग बॉस पर लगातार पक्षपात के आरोब भी लग रहे हैं लेकिन इन सब के पीछे क्या वज़ा है क्यों सिधार्थ को हीरो की तरह दिखाया जा रहा है इन सभी सवालों से परदा उठ गया है जी हाँ, इस बीच एक फैन पेट से ये दावा किया गया है कि बिग बॉस मेकिंग टीम की जो चीफ कंटेंट ओफिसर है मनीशा शर्मा वो दरसल सिधार्थ शुकला की गर्ल प्रेंट है बस शायद यही वज़ा है कि शो मेकर्स भी सल्मान से शुकला का फेवर लेने को कह रहे है अब इस मामले में कितनी सचाई है ये तो शो मेकर्स ही जानते होंगे लेकिन सोशल मीडिया पर सैक मनीशा शर्मा ट्रेंट कर रहा है इसको लेका यूजर्ज ने कई तरह के पोस्ट किये मनीशा पर ट्विचर पर लोग आरोप लगा रहे है वहीं सुमवार के एपिसोड में दिखाया गया है कि रश्मी अरहान से अकेले में बात कर रही है और उसको बता रही है कि सिधार्थ जो कहता रहता है ना ऐसी लड़की वो सिर्फ मुझे ही नहीं कहता उसके घर जाने वाली मेरी एक दोस्त को भी वो इसी तरह कहता है वेल अब देखते हैं कि खबर में कितनी सचाई है वैसे आपको बता दे कि सिधार्थ शुकला की घर में रश्मी के अलावा आसिम, विशाल और अरहान की जबरदस्ट पाइट हो चुकी है विग बॉस का पूरा घर इस समय दो गुटों में बढ़ चुका है खेर अब देखना तो ये दिल्चस्प होगा कि सिधार्थ शुकला की रियूमर्ड गल्सपिन मनीशा शर्मा का इस पर क्या रियाक्शन आता है